नमस्कार, मैं हूं ANUPAM ANOOP, आप देख रहे हैं THE Khabardar News। MADHYA PRADESH के REWA में किसानों को बहुत सारी समस्याएं हैं। बात चाहे गुढ़ की हो या फिर REWA की या फिर सिरमौर की बात हो या त्योंथर की, हर जगह किसानों को अपनी अनाज, अपनी फसल बेचने में काफ़ी जद्दोजहद का सामना करना पड़ा है। और इन्हीं सारे मुद्दों को लेकर के आज हम कुछ किसानों से बातचीत करने वाले हैं और उनके मुद्दों को लेकर के सरकार को अवगत कराने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले स्वागत करते हैं THE Khabardar News पर इन सभी महानुभावों का। नमस्कार।
नमस्कार।
हम जानना चाहते हैं कि जो किसानों की मूलभूत समस्याएं हैं और कहीं ना कहीं पिछले दिनों हमने देखा है कि जो समस्या हो रही है फसल को बेचने को लेकर के, उसे हर किसान ग्रसित है कहीं ना कहीं। तो प्रारंभ में आपका परिचय जानते हुए हम
ओम नारायण ओम नारायण सिंह, ग्राम बेलवा सुसरी सिंह।
जी।
मैं हम लोग जो है तो राष्ट्रीय किसान मजदूर संघ में काम करते हैं और इस समय पर संभागीय अध्यक्ष के पद पर हूँ।
जी। जी।
यहाँ पर जो मौजूदा समय में जो पिछली फसल की खरीदी हुई है, तो धान की खरीदी में ये किसानों को काफ़ी परेशान होना पड़ा।
जी। जी।
किसान आपके जो है तो लगभग चालीस प्रतिशत किसान के पास या तीस प्रतिशत किसान के पास ही ट्रैक्टर उपलब्ध, अपने वाहन उपलब्ध हैं।
जी। जी।
बाकी साठ से सत्तर प्रतिशत के किसान किराए का जो ट्रैक्टर है उसमें वह अपना कृषि उत्पाद लेके जाता है और वहाँ पर जो है तो हफ्तों जो है तो खरीदी के इंतज़ार में पड़ा रहता है।
जी। जी।
वहाँ पर जो है तो भ्रष्टाचारी चलती है, भ्रष्टाचार कोई मापदंड नहीं, किसका क्या आगे आ रहा है, कौन पीछे जा रहा है, किसका नंबर लग रहा है, क्या लग रहा है, कोई वहाँ पर कोई पूछने वाला नहीं है कि कोई जो है तो ख़राब माल लेके जो जाता है उसका जो है तो अच्छे दामों में भी, भी, भी जल्दी बिक जाता है और कोई जो है तो अच्छा माल बना के ले जाता है, उसके बाद भी उसको जो है तो हफ्तों पड़े रहना पड़ता है।
जी। जी।
उससे जो है तो बार्गेनिंग की जाती है, बार बार पैसे की मांग की जाती है, इतना दो तब हम लेंगे, इतना दो तब लेंगे।
जी।
अब एक हफ्ते में जो किसान पड़ा हुआ है वो जो है तो मजबूर होकर हो जाता है कि हमको किसी तरह से यहाँ से छुटकारा मिले, तो वो फिर बिचौलियों का सहारा लेता है।
जी। जी।
इस बार जो है तो बिचौलियों का काफ़ी बोलबाला रहा है।
जी।
पूरे पूरे जो खरीदी केंद्रों में बिचौलिए जो है तो कोई व्यापारी है, कोई कोई है, वो जो है तो औने पौने दाम में बारह सौ से लेकर चौदह सौ पंद्रह सौ के रेट में जो है किसानों से धान खरीद लिया और फिर वहाँ पर जो है तो केंद्र में जाके वो वो बिचौलिए अपना जो है तो वो फिट किए रहते हैं, सेटिंग किए रहते हैं और वो जो है तो फिर वो किस वो फायदा वो फ़ायदा लेते हैं।
जी। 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 कहीं ना कहीं बिचौलिए की स्थिति की बात की आप लोग बात कर रहे हैं अभी, और CONGRESS सरकार के मुद्दे में सबसे बड़ी जो योजना थी, जो सबसे बड़ा मुद्दा था जिसको लेकर वो सरकार में भी आई, वो था किसानों की कर्ज माफ़ी को लेकर के। तो एक बरस बीतने को है, लेकिन किसानों के द्वारा साथ ही साथ विपक्षी दलों के द्वारा भी बार बार ये आरोप लगाए जाते हैं कि कर्ज माफ़ी सही तरीके से नहीं हुई है। इस बारे में आप क्या कहते हैं?
किसानों को सबसे पहले तो परिचय देने।
जी।
कामता प्रसाद शुक्ला, मैं ग्राम बेलवा सुरसरी सिंह का राष्ट्रीय किसान मजदूर महासंघ में
जी। जी।
कर्ज कर
कार्य करता हूँ।
जी।
ये कर्ज माफ़ी के समय में बहुत अनियमितताएँ हैं।
जी।
ऐसा है कि जो अधिकारी लोग हैं वो पैसे लेकर इधर उधर जिसका माफ़ होना था उसका नहीं माफ़ हुआ है।
जी।
जो नगद माने कर्ज देने वाले हैं उनको तो कोई बेनिफिट नहीं है, जो परमानेंट कर्ज देते हैं उनका कोई बेनिफिट नहीं हुआ। जो कालातीत हैं कभी पैसा नहीं दिया, अब बड़े बड़े पूंजीपति भी हैं उन्हीं का माफ़ हुआ है,
केवल
जी।
उन्हीं का माफ़ हुआ है। और बाकी किसानों का किसी का नहीं माफ़ हुआ है। पचास हज़ार दो लाख तक के रुपए का कर्ज माफ़ करने के था, आज तक पचास हज़ार रुपये तक बड़ी मुश्किल से इस सरकार ने माफ़ किया है।
हो पाया। जी।
अब बाकी किसानों की तो बहुत भारी समस्याएं हैं, जैसे खाद बीज की समस्या है, सोसाइटियों में खाद नहीं आती है। व्यापारी व्यापारी जो है तीन सौ रुपये की यूरिया छः सौ रुपये में बेच रहे हैं, कोई सुनने वाला नहीं है।
जी।
डीएपी का भी यही हाल है। माने प्राइवेट
जी।
कर कर्ज माफ़ी के
सेक्टर में खाद मिल जाती है, सरकारी गोदामों में खाद खादें नहीं आती हैं। तो किसानों को तो हर तरह से लुटाई ही लुटाई है।
जी।
समय चूकने के बाद पुरानी खाद फिर रखे रहते हैं और देते हैं।
जी। अच्छा।
कर्ज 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 माफ़ी के चलते किसानों को समितियों से खाद नहीं मिली।
जी।
समय गुजर जाने के बाद ये खाद मंगाते हैं सोसाइटी में।
जी।
जब किसानों की आवश्यकता वो बाज़ार से लेके अपना काम कर लेते हैं और बाज़ार में व्यापारी मनमाने रेट से देते हैं।
जी।
उसके बाद जो है तो ये खाद मंगा लेते हैं, वो खाद रखी रहती है, पुरानी खाद अगले सीज़न में किसानों को दी जाती है, जिससे फ़ायदा तो हम नहीं समझते कि होता है, नुकसान के अलावा कुछ नहीं होता।
जी। जी। जी।
वो भी आ,
मतलब कहीं न कहीं अगर हम कहें तो व्यापारियों को लाभ पहुँचाने के उद्देश्य से सोसाइटियों में देर से खाद की व्यवस्था कराई जाती है, ऐसा आप कह रहे हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल वही है, समय में अगर खाद ना आएगी, बोनी के लिए खेत तैयार हैं और खाद नहीं आई, मजबूर होकर किसान को व्यापारियों का सहारा लेना पड़ता है।
जी। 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 जी।
व्यापारी जो है पुरानी खाद दें, नई खाद दें, जिस रेट में उनका मन हो उस रेट में दें, मजबूर होकर लेना पड़ता है।
जी। जी। जी।
खाद भी खराब हुई।
और खाद का जो माने क्वालिटी है वो भी जो है तो माने ख़राब किस्म की रहती है, उसमें क्या ये मिलावट करते हैं क्या नहीं करते हैं।
जी। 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 जी।
तो ये सब समस्याएं हैं, परेशानियां तो इतनी है कि अब
पैंतालीस किलो की बोरी भी उसी दर में बिकती थी।
जी।
पैंतालीस किलो की बोरी जो है तो उसी दर में बिकती थी और पचास किलो की बोरी बिकती है और तीस पचास किलो की बोरी भी उसी दर, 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 रेट में बिक रही है। किसानों को कुछ पता नहीं लगता कि कब 45 किलो की बोरी आ गई, कब 50 किलो की बोरी आ गई, किसका क्या सही उचित रेट दाम है, किसानों को कुछ पता ही नहीं लगता है। और खाद जो है तो जो किसानों ने उस समय जो है जल्दबाजी में समितियों में खाद नहीं आई तो जल्दबाजी में किसान व्यापारियों से ले खाद ले लिया। अब वो आज वो खेत रो रहे हैं, फसल जो है तो फसल एक भी बढ़ ही नहीं रही है। कौन सी खाद क्या मिला के दिया, कैसे दिया, वो दानेदार बस खाद दिखती है, किसान डाल दिया, आज वो किसान रो रहा है, सब फसल ही नहीं बढ़ रही है, वो और यूरिया और यूरिया डाले जा रहा है और लागत बढ़ती जा रही है, लेकिन किसानों को कोई फायदा नहीं हो रहा है।
जी। और आपका परिचय भी हम जानना चाहेंगे, साथ ही साथ ये पूछ रहे हैं कि जैसे अभी बात की गई कि रेट के बारे में मालूम नहीं होता है, तो आखिर इसमें किसकी गड़बड़ी कही जा सकती है?
मेरा परिचय मोहन सिंह बेलवा सुरसरी सिंह, भारतीय किसान मजदूर संघ में राष्ट्रीय किसान मजदूर संघ के हम जिला संयोजक हैं।
जी। जी।
इसमें सोसाइटी हमेशा घोटाला करती है और घोटाला ही उनका काम है।
जी। जी।
किसानों को उलझा लिया जाता है और सोसाइटी घोटाले में है, उसका भी उसकी तकलीफ़ जो है किसानों को सहनी पड़ती है।
जी।
खाद ये गलत समय में मंगाते हैं, बीज इनका गलत बोनी हो जाने के बाद बीज मंगाया जाता है, जो किसानों को कम कर्मचारियों को ज़्यादा मिलता है।
जी।
वो अपने आप में ही जो है तो माने लेके और अपने आप में ही जब बोनी हो जाती है किसान क्या करेगा उसका। खाद का रेट जो है तो खाद में भी ये समस्या है कि खाद मंगाई जाती है सीजन ख़त्म होने के बाद। जैसे इस साल हमारे यहाँ खैरहन सोसाइटी में यूरिया का अभाव रहा,
जी।
पूरे सीजन
पूरे समय में यूरिया का अभाव रहा। अब वो यूरिया अगर मंगा भी लेंगे तो जाहिर तौर पे है कि अपने गोडाउन में रखे रहेंगे, अगले वर्ष किसानों को देंगे।
जी। मतलब ब्लैक मार्केटिंग जैसे भी स्थितियाँ,
ब्लैक मार्केटिंग ये अब ये कहा जाए कि व्यापारी और कर्मचारी मिले हैं, उनका सबका लोड जो है किसान को ही सहना पड़ेगा।
जी।
किसान तो अपने जगह से कहीं ना कहीं से व्यापारी से लेके और अपने खेत में जो है तो खाद डाल लेता है। अब सवाल ये है कि वो खाद डंप पड़ी रहेगी, उसके बाद जो है तो अगले सीजन में वो हमको देंगे और अगले सीजन में भी वो खाद जो देंगे वो तौल में किस हिसाब में रहेगी।
जी।
यूरिया तो ये है कि अपने आप में भी गल जाती है खाद जो है तो माने किस रेशियो में अपन लोग डालें और क्या कैसा करें, इनकी खाद का जो है तत्व जब ख़त्म हो जाता है तो वो खाद उपलब्ध होती है।
जी।
अनेक समस्याएं हैं, अब इसमें कहाँ किसका दोष दिया जाए। सबसे बड़ा तो किसानों का ही दोष है जो मेहनत करके खेती कर रहे हैं, सबसे बड़ा दोष तो उनका है कि न उनको रेट मिल रहा है, न खाद मिल रहा है, न बीज मिल रहा है, न पानी उपलब्ध है उचित समय में, न बिजली उपलब्ध है उचित समय में।
जी। जी। जी।
कभी बिजली जो है तो रात को दी जाती है, किसान जाके रात को खेत में पानी लगाएं।
दिन को पता चला कि नहीं लाइटें बंद है। अब कितना रोना रोए किसान, ये समझ में नहीं आता कि शासन किस स्तर से जो है तो माने शासन से अपन लोग जो है तो माने विनती करें कि शासन अगर जरा सा भी ध्यान दे, जरा सा भी सहयोग करे तो ऐसा नहीं है किसानों की समस्या दूर हो सकती है, लेकिन जब शासन भी कोशिश करे तब।
जी। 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 और पूरा का पूरा कृषक समाज कह सकते हैं कि इन दिनों समस्याओं की वजह से निराशा के गर्त में है और कहीं ना कहीं खेती करना एक बहुत ही नुकसान का धंधा बना जा रहा है। हालांकि किसान के लिए जो खेती होती है उसकी माँ के समान होती है, वो लगातार उस पर अनवरत दिन रात खून पसीना एक करके, ठंडी रातों में भी जाग करके जब हम घरों में होते हैं, और सेना कहीं ना कहीं सीमा पर सुरक्षा करती है, लेकिन देश की सुरक्षा, देश का पेट भरने का काम किसान ही करते हैं। तो उनकी समस्याओं को लेकर सरकार से आप क्या कहना चाहेंगे? आपका परिचय भी हम जानना चाहेंगे।
मैं रामानुज त्रिपाठी
जी।
ग्राम उमरी का रहने वाला।
जी।
मौजूदा समय में हम राष्ट्रीय किसान मजदूर संघ सिरमौर इकाई के अध्यक्ष।
जी। जी।
सबसे बड़ी प्रॉब्लम किसानों की लागत मूल्य का है।
जी। जी।
शासन टुकड़ा दे करके खुश तो करना चाहती है, लेकिन पूर्ण रूपेण टुकड़ा नहीं दे सकती।
जी। जी।
जब तक किसान को अपने उत्पादक का उचित मूल्य नहीं मिल पाएगा तब तक किसान नहीं सुधर सकता और कुछ दिन ऐसा आएगा कि किसानी करना वो छोड़ देगा।
जी। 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 छोड़ देगा।
तो सबसे बड़ी हमारी तो ये है कि
जी।
स्वामीनाथन
स्वामीनाथन आयोग जो बना था उसको शासन लागू करे, तब किसानों की समस्या दूर हो सकती है।
जी। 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 जी।
क्योंकि जैसे कर्ज माफ़ी का है, कर्ज माफ़ी एक ही साल का होता है, लेकिन लागत मूल्य का जो हमारा सरकार दे देगी वो निरंतर बढ़ता जाएगा और किसान अपना किसी प्रकार की उसमें रुकावट न होगी, न निराश होगा।
जी। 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 नहीं आएगी। जी। जी।
कोई सब्सिडी की जरूरत नहीं
और कोई सब्सिडी की ज़रूरत नहीं है, कोई हमको कर्ज की ज़रूरत नहीं है, लागत मूल्य हमारा दे दे।
जी। जी। मतलब पूरी तरीके से आपका कहना यह है कि समस्याएं जितनी भी हैं, सब्सिडी की आवश्यकता किसान को नहीं है, क्योंकि किसान कहीं ना कहीं धरती को खोद करके धरती के सीने से जो है तो फसल उगाने की क्षमता रखता है। लेकिन कहीं ना कहीं निराशा इस बात की है कि उसका लागत मूल्य, उसका श्रमिक जो होता है, जो मेहनत करता है, उसकी मेहनत का सही मूल्य ही नहीं मिल पाता है। जी।
अब जैसे हम उत्पादक करते हैं, हमने दवाई का दे दिया, हमने खादी का दे दिया, हैं, और हम खाद छिड़काने का भी दे दिए, और दवाई छिड़काने का दे दिए हैं हमारे पास अपनी मजदूरी नहीं बची, इसीलिए लाश में जा रहे हैं।
जी। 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 जी, सबसे बड़ी समस्या ये है मूल रूप। और इसके साथ ही साथ हम यह भी जानना चाहेंगे, अभी आपके संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय कक्का जी ने ग्वालियर में कार्यकारिणी विस्तार किया और इसके साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जो प्रस्तावित भारत अमेरिका व्यापार समझौता है तो वो एक बड़ा किसान विरोधी कदम है और जिसके तहत कहीं ना कहीं किसानों को एक बड़ा नुकसान होने वाला है इन समस्याओं के बावजूद भी, तो उस बारे में आप क्या कहेंगे?
किसानों को लाभकारी मूल्य न दिया जाना, स्वामीनाथन की की रिपोर्ट जो है वो लागू न किया जाना, ये सब एक सोची समझी चाल है।
जी।
किसानों को जो है तो जो है जो है तो हम हर तरह से प्रताड़ित करें जिससे किसान जो है तो खेती करना बंद कर दे।
जी। जी।
तो जो अमेरिका से जो समझौता हो रहा है तो वहाँ की जो है कंपनियाँ आएंगी और जैसे आज हम जो है तो अपने छोटे छोटे किसानों को अधिया ठेका में खेती देते हैं, उनसे काम लेते हैं, कल हम बड़े किसान जो है तो उसी स्तर में पहुँच जाएंगे।
जी। जी।
बड़ी कंपनियां आएंगी, हम लोगों को खाद देंगी, हम लोगों को बीज देंगी और जो है वो हमारा उत्पाद कृषि उत्पाद भी वही खरीदेंगी अपने मनमाने दाम से। तो हम लोग जो आज अधिया बटा किसान बने हुए हैं, हम ही लोग जो है तो अधिया बटाई के किसान बन जाएंगे। ये सोची समझी रणनीति चल रही है। कक्का जी ने जो कहा है बिल्कुल सही कहा, उन्हीं के मार्गदर्शन में हम लोग काम करते हैं। तो ये बात हम लोगों को मालूम है, बहुत पहले से मालूम है। ये सोची समझी रणनीति चल रही है कि किसानों को जो है तो दबाया जाए, कम से कम जो है तो किसान खेती करना करने में लगे और जो है तो सरकार उस पर जो है हावी हो जाए और जो जैसे किसानों की ज़मीन जो है वो अपने अधिकार क्षेत्र में ले ले और कि वहाँ से अपना उनका अमेरिका से अच्छा अपना वो चलता रहेगा कॉन्टेक्ट, तो उनको बीच में भी सरकार सर में बैठे लोगों को भी फायदा होगा, किसान वहीं से वहीं रहेगा, वहाँ से नीचे ही जाएगा, उससे पहले कुछ नहीं होने वाला है। जब तक हम लोगों की जो है तो एक वो, वो बाईस तेईस चौबीस तारीख को कुशीनगर उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय अधिवेशन होने वाला है, उसमें हम लोग जाएंगे और वहाँ पर जो है तो हम लोगों का एक अच्छा जो है तो प्रोग्राम तय होगा और उसके हिसाब से जो है तो हर जगह अपने अपने आंदोलन और कार्यक्रम शुरू होंगे।
उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय
तो वो राष्ट्रीय अधिवेशन है, लेकिन वहाँ पर हम लोगों की रणनीति तैयार होगी।
हमारे साथ एक युवा किसान भी हैं और कहीं ना कहीं आज की जो सबसे बड़ी समस्या है तो आने वाले दिनों में युवा कृषकों को जन्म देने की है। फसल तो उत्पादन किया जा सकता है, लेकिन युवाओं में कृषि का जो हुनर है वो कैसे विकसित किया जाए, ये सरकार के लिए भी और कहीं ना कहीं किसानों की आगे आने वाली पीढ़ी के लिए एक बड़ा सवाल है। हमारे साथ एक युवा कृषक हैं, आइए जानते हैं उनके अनुभवों के बारे में। जैसा कि आज युवाओं में खेती को लेकर के काफ़ी विरोधाभास है, वो खेती नहीं करना चाहता, भले पाँच हज़ार छः हज़ार की नौकरी वो किसी इंडस्ट्री में जाकर के कर लेता है, तो आखिर ऐसा क्यों महसूस हो रहा है, इस बारे में आप।
मेरा नाम तरुण मिश्रा है, मैं ग्राम उमरी का हूँ, मैं एक किसान हूँ।
जी।
तो आए दिन किसानों की जो समस्या है उसके लिए मैं दो शब्द बोलता हूँ कि सबसे पहले तो किसानों के लिए पानी जो है वो लेट आता है, जैसे पंद्रह नवंबर तक पानी आता है नहर में, किसान की खेती बोने में लेट हो जाती है और उसके बाद समय में खाद नहीं मिल पाती, बीज नहीं मिल पाता समय में, इसके कारण किसान की खेती पीछे हो जाती है।
जी।
आए दिन मवेशियों की समस्या है और पानी की समस्या तो है ही, जैसे जब लेट आया पानी तो खेती लेट हो जाती है।
आवारा पशुओं का प्रबंधन,
आवारा पशु हर गांव में हर खेत में घूम रहे हैं, उनका कोई व्यवस्था शासन नहीं कर रही है, तो इसके चलते किसान पीछे हो रहा है। अपने यहाँ खेती मतलब उपज नहीं हो पाती जब समय में बुवाई नहीं होती है तो, और किसान का जो मूल्य है खेती का वो भी बराबर नहीं मिलता, इसके कारण किसान पीछे हो जाता है। समय में खेती जब पैसा नहीं रहेगा तो समय में खेती नहीं बो पाता है, खाद नहीं खरीद पाता है, इसके चलते किसान पीछे हो रहा है और खेती बंद कर रहा है। वो उसको पाँच हज़ार की नौकरी ठीक है पर खेती ठीक नहीं है।
नहीं जी और मूलभूत जो प्रमुख समस्याएं हैं, तो एक किसान के तौर पर हम आपसे जानना चाहेंगे कि किसानों की मूलभूत समस्याएं क्या-क्या हैं।
धन्यवाद।
अभी हमारे किस, कि, किसान भाई ने बताया है, अभी किसान भाई ने ये हमारे जो है तो जो अपने वक्तव्य बोला है। अब ये सोचिए जिस शासन के में बैठे कर्मचारियों को, अधिकारियों को, शासन प्रशासन को यही नहीं मालूम है कि पंद्रह नवंबर को आप पानी दे रहे हैं तो किसान बोएगा कब। पंद्रह नवंबर तक बुआई हो जानी चाहिए किसानों को, तो पंद्रह नवंबर के बाद ही तो फसल की पानी आप दे रहे हैं नहरों में, उसके बाद वो जोताई पलेवा करेगा, पलेवा के बाद उसकी जो जोताई बुआई करेगा मतलब दिसंबर, अब वो दिसंबर में जो है तो बोएगा, इधर जो है तो मौसम का परिवर्तन तो अपने आप होना है, उसको तो रोक नहीं सकते हम लोग। तो जैसे ही अगर गर्म हवा चलेगी वैसे जो है तो वो एक एक डंडी लेके बाल निकल आएंगी।
तो पूरा लाश जो है तो खाद बीज पानी ये तो समस्या जब है ही है सब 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 साथ में है। लेकिन जब हमने फसल तैयार किया जब कटाई करने की स्थिति आई तब तक में ख़त्म हो गई।
जी।
ये केवल शासन की लापरवाही के चलते न समय पर खाद न समय पर पानी न बिजली न कुछ बड़े समय पर नहीं मिल पाता। और ये ऊपर से जो है तो सब निर्धारित रणनीति है।
जी।
चूँकि उसमें देखिए मुख्य कारण तो यही है कि जो ऊपर बैठे अधिकारी प्रशासन में बैठे लोग या नेता लोग हैं वो उनको खुद कभी अनुभव नहीं है किसान किसानी क्या होती है। प्रधानमंत्री कभी खेती किया है क्या? मुख्यमंत्री को, को खेती किया है क्या? उनको खुद अनुभव मालूम ही नहीं कि खेती है क्या, कब बोई जाती है, कब वो नीचे फसल लगती है कि ऊपर फसल बाली लगती है, कि उनको खुद नहीं मालूम। ऐसे लोगों को हमने अपना नीति नीति निर्धारक बनाए हुए हैं, तो हम लोगों का होगा क्या? हम लोगों हम लोगों का होगा क्या? फिर देखिए आपके जैसे यहाँ पर शासकीय डेयरी में दूध खरीदी होता है अब सर से यहाँ पर जो खरीदी केंद्र में बैठते हैं उन्होंने बता दिया आपका फैट इतना है उसके हिसाब से दर नहीं जाता।
जी। जी। जी।
किसान तो नहीं जाता फैट करवाने किसान को जो है तो एक निश्चित आंकड़ा मिलना चाहिए, रिकॉर्ड मिलना चाहिए ना कि हमारे जो यहाँ पर आपका दूध का फैट किया गया और इतना फैट आया, इस यही आपका दर निर्धारित किया जाता है।
जी। जी।
लेकिन किसान के पास तो कुछ है नहीं रिकॉर्ड, किसान लड़े किससे? जब उसको कोई कोई प्रूफ दिया जाएगा तब तो किसान लड़ेगा।
जी बिल्कुल।
ही ना। और जब उसके पास प्रूफ नहीं है तो अन्य परिणाम में यहाँ पर जो है तो वहाँ तो दर, दर बढ़ा दिया हमने, दूध का दर दो रुपये बढ़ा दिया प्रति लीटर या फैट के हिसाब से बढ़ा दिया, लेकिन जब किसानों को यहाँ पर उसका लाभ मिलता ही नहीं है तो ये बने एक ये दूध की प्रॉब्लम हो गई।
जी।
जैसे जैसे किसानों की फसल बीमा
जी।
अभी किसानों को जो है तो 2017 का फसल बीमा अभी आया हमने हमको खुद नहीं मालूम कि हम कब फसल बीमा हमारा हुआ और कब का पैसा आ रहा है।
जी। जी।
ये कहाँ है की नीति है फसल के बीमा में? फसल के बी, जो बीमा किया जाता है उसमें जो है तो सूखा का जो नहीं है, पाला नहीं है तो क्या हमेशा ओला पड़ेगा, बर्फबारी ही होगी तभी वो फसल बीमा मिलेगा।
जी। जी।
तो शासन की जो फसल बीमा की नीति है वो भी कोई निश्चित वो नहीं है। उसको हम लोगों ने बार बार जो उठाया, बार बार वो किया, लेकिन उसमें कुछ वो नहीं करते और कुल मिला के हमारा तो अंदर जो मांग है, हम लोगों की पूरी लड़ाई है, स्वामीनाथन की रिपोर्ट को लागू किया जाए और किसानों को लाभकारी मूल्य दिया जाए।
जी। जी।
किसानों को लाभकारी लागत के आधार पर लाभकारी मूल्य दिया जाए, लागत हम लोगों की पूरी जोड़ी जाए। जो जो दो, दो हज़ार छः या सात में, दो हज़ार छः छः या सात में ये शासकीय आंकड़े आए थे, शासकीय वैज्ञानिकों ने जो है आंकड़े दिए थे, उस समय जो है तो <coughs> बाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल के दर निर्धारित हुआ था, आ रहा था शासकीय आंकड़ों के आधार पर।
जी।
आज की दर पर स्थिति में चार हजार से ऊपर जो है तो कृषि गेहूँ का गेहूँ का चार हज़ार के ऊपर और देखिए धान का जो है तो साढ़े तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल दर निर्धारित किया जाए।
जी। जी।
किसानों को कोई सब्सिडी नहीं चाहिए, कोई छूट नहीं चाहिए, किसी प्रकार का जो है हम आप खुले आप मार्केट में सब हर, हर कृषि उत्पाद दीजिए, हर प्रकार के संसाधन जुटाइए, किसान अपने आप खुद स्वयं खरीदेगा और कोई बैंक के लोन भी जरूरत नहीं पड़ेगी किसान को।
जी। जी।
लेकिन इस इस उसमें रास्ते पे कोई सरकार चलने को तैयार नहीं है, और ना इस पर जो है तो कोई सही काम किया जा रहा है।
मतलब सीधे तौर पर आपसे आपका कहना यह है कि सारी चीज़ों का बाजारीकरण कर दिया जाए, और बिचौलियों को पूरी तरीके से समाप्त किया जाए, और ना तो किसानों को किसी सब्सिडी की आवश्यकता है और ना ही किसी ऐसे संगठन की जो सरकार के साथ मिलकर के किसानों के साथ काम करती है।
बाजारीकरण बिल्कुल कर समाप्त कर दिया जाए,
सीधे तौर पे खुले बाजार में किसानों की बिक्री की जानी चाहिए और किसान अपनी फसलों को, अपनी उपज को बेचने के लिए पूर्णतः स्वतंत्र होना चाहिए।
बिल्कुल।
हाँ, किसान ऐसा है कि ये जो बिचौलिए हैं, अगर बिचौलिए वाली ये समस्या ख़त्म हो जाए तो कुछ ना कुछ किसानों की समस्या हल हो सकती है।
जी। जी।
ये औने पौने दाम में ले के किसान का अनाज ले करके अब भारी रेट में बेचते हैं। जैसे इस समय प्याज का सीजन है, किसानों के यहाँ से प्याज खत्म हो गई, दो रुपए किसानों की प्याज गई, अब आज डेढ़ सौ रुपये बिक रही है किसान, तो इसमें किसका फायदा हुआ? उद्योगपतियों और व्यापारियों का फायदा, किसानों का क्या मिला? किसान को तो उसमें दो रुपए में लागत भी नहीं आती है, उसकी मजदूरी क्या है। इसीलिए आज का जो युवा का है वो खेती के बारे में बिल्कुल ध्यान नहीं देता, खेती की तरफ जाने के नहीं तैयार होता है। इसलिए उसको वहाँ फैक्ट्रियों में कप प्लेट धोने में, होटलों में छः हज़ार रुपये सात हज़ार रुपये की नौकरी निश्चित है कर लेगा, लेकिन यहाँ उसको साबुन को पैसा नहीं मिलता है
निश्चित है।
और कहीं ना कहीं वहाँ समय भी निर्धारित है कि आठ घंटे ही कार्य करना है।
भोजन को लाले पड़ जाते हैं। हाँ, यहाँ किसान अठारह घंटे काम करता है, इसके बाद भी वो परेशान है, उसके लिए चड्डी भी पहनने को मुमकिन हो जाती है। अब आप सोचिए, कोई उद्योगपति का आदमी खेती कर सकता है? लड़का करता है खेती?
कभी नहीं।
नेता का कोई खेती करता है? एक तो किसान खेतों में मरता है या किसानों के बेटे सीमा में मरते हैं।
जी।
किस और तो जैसे कोई उद्योगपति का वो भी सीमा में पुलिस फौज की नौकरी कर सकेगा? नहीं करता है। नेता का कोई, किसी भी नेता का आज तक कोई भी लड़का सीमा में पुलिस में मरा हो या फौज में जाके मरा हो या शहादत दी हो तो आप, आप ही बता दीजिए।
जी।
यहाँ तो सब किसानों के ऊपर, जब से देश स्वतंत्र हुआ है आज तक किसानों को ही लूटा जा रहा है, सिर्फ किसानों को लूटा जा रहा है। टैक्स बढ़ा दिया तो किसानों के ऊपर वजन पड़ा, माने शासन कुछ भी रेट, पेट्रोल का रेट बढ़ा तो किसानों के ऊपर बढ़ेगा, डीजल बढ़ा तब किसानों के ऊपर का, माने हर चीज़ का जो बाजार में उत्पाद होता है, गेहूं चावल, माने अनाज के अलावा तो हर चीज़ उद्योग में तैयार हो जाती है, लेकिन को माने अनाज का कोई एक भी दाना उद्योगपति नहीं तैयार कर सकते, वह किसान ही तैयार करेंगे ना, और किसानों को मिलता कुछ नहीं है।
जी।
माने सबसे बड़ी लुटाई इस देश में किसानों की है।
जी।
आज नहीं, जब से स्वतंत्र हुआ है देश है।
जी।
साठ पैंसठ साल का मैं भी किसान हूँ, खेती कर रहा हूँ, उसी तरह हूँ जैसे मैं शुरू में खेती किया था।
जी।
आज भी हम लोगों के लिए पैसे के लाले पड़े हुए हैं।
जी।
खाद की समस्या है, बीज की समस्या है, लड़के के पढ़ाने, और जो कि सामान्य किसान होगा उसका लड़का लड़का ओवरसियर इंजीनियर नहीं पढ़ा सकता है, ज़मीनें बेचकर पढ़ाएगा, और वो भी बेच के आएगा तो घर में बैठेगा।
जी। जी। जी।
उस
रोज़गार भी नहीं
रोज़गार
रोज़गार भी नहीं दे रही है सरकार।
जी।
माने इस समय रोज़गार ना, नाम की देश में कुछ है ही नहीं।
जी।
औसत नहीं हो रही।
उसका औसत इतना गिर चुका है। पहले कुछ में कुछ नौकरी चले जाते थे बच्चे, नौकरी कर लेते थे, थोड़ा सहयोग भी दे दिया करते थे किसानों को।
जी। जी।
अब तो वो भी ख़त्म हो गया, सरकार वो भी ख़त्म कर दिया।
जी।
अब पूरा जो सरकारी वो था वो सरकार बेच भी रही है, सुनने में आता है।
जी।
हम लोग तो किसान हैं, इतने दूर तक नहीं पहुंच पाते, लोग सब बेच ले, जैसे एयरलाइंस बेच दी, रेलवे बेच दिया, सब सरकार बेचने में तैयार।
जी। जी।
माने सत्तर साल में किसानों की ये शासन की ये समस्या होगी कि सब बेच रहा है।
जी। जी। और कहीं न कहीं जी, कहीं न कहीं हमारे समाज में पहले से एक प्रचलित विचारधारा रही है कि उत्तम खेती मध्यम बान, अधम चाकरी भीख निदान।
और किसान की समस्या तो है ही, अब क्या बत कहें।
लेकिन ऐसी स्थितियाँ कौन सी पैदा हो रही हैं जिसकी वजह से जो कृषि है वो अधम कार्य के अंतर्गत आने आने लगा है और कहीं न कहीं हर व्यक्ति सोचता है कि अगर कृषि कृषि के अतिरिक्त कोई दूसरा कार्य उसे मिल जाए तो कृषि छोड़ दे। और दूसरी चीज़ हमने कहानियों में पढ़ रखा है, बचपन से हमें पढ़ाया जाता है कि एक गांव था, वहाँ एक गरीब किसान था, एक शहर हो, होता था, वहाँ एक गरीब किसान था। और जब किसानों की खेती की बात करते हैं, किसानों की बात करते हैं, तो हमारे जहन में एक ही चित्र आता है कि कोई किसान होता है, फट सर पे हाथ रखा रहता है और पूरी फटी हुई ज़मीन रहती है। मतलब किसानों को हर तरह से जो होते हैं गरीब, एक समस्याओं से भरा हुआ ही दिखाया गया है। तो ये सारी कहीं ना कहीं हमारे युवाओं की मानसिकता में भी एक बड़ा प्रश्न खड़ा करता है जो उसे खेती से दूर ले जाता है। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे?
कृषि व्यवहार बहुत।
समस्या इस बात की है
जी।
कि किसान के साथ एक तो सबसे बड़ी समस्या है लेबर समस्या।
जी।
किसानों के पास लेबर की बहुत बड़ी समस्या है। माननीय कक्का जी ने एक आध बार ऐसा कुछ प्रस्ताव भी किया कि मनरेगा से जुड़े हुए जो लेबर हैं उनका कुछ औसत जो है सरकार दे, कुछ काश्तकार दें, तो उनको लेबर उपलब्ध हो।
जी। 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 जी।
सबसे बड़ी समस्या ये आ रही है कि गांव के मजदूर सब शहर भागना चाहते हैं।
जी।
इसी वजह से गांव के किसान भी शहर की तरफ भागना चाहते हैं।
जी।
यहाँ काम है नहीं, यहाँ पूरी तरह से बेरोज़गारी है और बिना लेबर के किसानी का काम अधूरा सा रह जाता है।
जी। जी। जी।
तो समस्या इस बात की है कि किसान का मनोबल भी टूट रहा है, आर्थिक तौर से वो टूट रहा है। तो ये समस्याएं लेकर के जब दो तीन बोझ इकट्ठे पड़ जाते हैं तब उसके लिए भारी समस्या हो जाती है।
किसानों के लिए जो है तो कहीं ना कहीं एक समस्या मजदूरों को लेकर के है, ये भी बात की गई। कृषि से जुड़े हुए ही एक युवा से हम और बात करना करेंगे कि आखिर इस बारे में उनका क्या कहना है। मजदूरों की जो समस्याएं हैं, कहीं ना कहीं ये आप लोग जो है तो कृषि से लगातार अनवरत जुड़े हुए रहे हैं, तो आखिर मजदूर क्यों कम पड़ रहे हैं खेती में, इस बारे में क्या कहना है आपका?
इस बारे में किसान को भरपूर लाभ नहीं मिल रहा है कृषि से, तो किसान क्या करे?
जी। जी।
आज बड़ी बड़ी मशीनें आ चुकी हैं और शहर में जा कर के ये मजदूर लोग वहाँ पर चार सौ, पाँच सौ, सात सौ रुपये कमाते हैं
जी। जी।
कमाने की आस में जाते हैं,
हैं?
जी।
लेकिन मजदूर ये किसान है, जब मूल पाते नहीं है अपने कृषि का, तो वो कैसे आप दे सकते हैं कि पाँच सौ रुपये देंगे कि एक, एक हज़ार रुपये देंगे।
जी। जी।
इसीलिए मजदूर शहर को भागता है और किसान परेशान होते हैं।
जी। जी।
ऐसा तो कोई शासन ने स्कीम बनाया नहीं है कि बिना किसान के, बिना मजदूर के खेती हो जाए।
जी। जी। जी।
कोई भी यंत्र ऐसा नहीं है कि मजदूरों का सहारा न लगे।
जी। आपका परिचय?
हमारा राजेंद्र प्रसाद रावत सिरमौर के सिरमौर बेलवा का रहने वाला हूँ।
जी।
बेलवा से।
जी। और कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि किसान खुद की ही समस्याओं से इतना ज़्यादा जूझ रहा है कि कहाँ से वो इंडस्ट्रियल एरिया की मशीनों का उपयोग करे, कहाँ से एक आधुनिक कृषि की ओर जा सकता है। ये एक बड़ी समस्या है।
बड़ी भाई अभी हमारे के पूर्व के किसान ने जो बताया है वो वो बहुत सही बात बोल रहा है कि जो है यहाँ से जो मजदूर जो है तो शहर की ओर जाता है तो उसको चार सौ पाँच सौ रुपये मजदूरी मिलती है, कभी मिली कभी ना मिली वो बात दूसरी है, लेकिन चार सौ पाँच सौ रुपये मजदूरी उसको मिलती है।
जी।
अब वही आंकड़ा वही दर ये यहाँ पर मजदूर चाहते हैं और यहाँ पर किसान जो है तो खुद जो है तो सौ दो सौ देने को मोहताज है, ये तो कैसे चार सौ पाँच सौ दे के मजदूरी मजदूरी काम करवा सकता है?
जी। जी।
तो ये तो समस्या बिल्कुल सही बात बनी हुई है। ये कि पूरा जो है तो कृषि पर भार इतना हो गया है।
जी।
हम लोग जो है तो सैकड़ों एकड़ किसान के काश्तकार थे हम लोग।
जी।
बढ़ते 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 आज जो है तो दस बारह पंद्रह एकड़ में आ गए किसान। कोई कोई पाँच एकड़ का बचा है, कोई चार एकड़ का बचा है, और उसमें पूरे परिवार का जो है तो बोझ है, दबाव है उसमें, उसी पर उसको जो है तो पूरी अपनी आमदनी निकालनी है।
जो अपने हर घर से जो है तो कोई प्राइवेट कंपनियों में या सरकारी नौकरी हर जगह काम करते थे, तो वो जो है तो वहाँ से कंपनियां जो है तो, तो का विकास तो हुआ नहीं। इस पर दस वर्षों में में मोदी सरकार के समय में कोई कंपनियों का विकास नहीं हुआ। कंपनियां जो है तो अपनी जब फैक्ट्रियां बंद करते जा रहे हैं, कर्मचारियों की छटनी करते जा रहे हैं। जब कर्मचारियों को छटनी करते जा रहे हैं तो वो भी सबसे आके घर बैठ गए, कृषि कृषि पर ही भार बन गए। और बेरोजगारी की, की, की जो मार है उसका मुख्य कारण यही है कि जब किसानों को लाभकारी, किसान कृषि प्रधान देश है, ये तो दुनिया जानती है, सब जानता है। जब हम साठ से सत्तर प्रतिशत जो है कृषि पर आधारित सब निर्भर हैं। साठ से यहाँ से लेके दिल्ली तक आप जो, जो भी वो करिए, साठ से सत्तर प्रतिशत कृषि पर आधारित है पूरा देश। और आप कृषि को ही नहीं, वो कृषि जो है तो मध्यम वर्ग, किसान जो होता है वो मध्यम वर्ग है। किस मध्यम वर्ग मतलब पूरे देश का ढांचा। यदि आप मध्यम वर्ग को ही खत्म कर देंगे, मध्यम वर्ग की भलाई की बात नहीं करेंगे, मध्यम वर्ग को ही खत्म कर देंगे, तो मध्यम वर्ग से ही तो ऊपर का वर्ग चलता है, नीचे का वर्ग चलता है। मजदूरों की भी आमदनी उसी से चलती है, उद्योगपतियों की या व्यापारियों की भी धंधा उसी से चलना है। तो जब मध्यम वर्ग जो किसान रीढ़ की हड्डी है, उसी के बारे में आप नहीं सोच रहे हैं, उसी को बढ़ाने का प्रयास नहीं कर रहे हैं, हैं वो कितने दिन जमीन बेच बेच के लड़की की शादी करेगा, घर बनवाएगा, लड़के को पढ़ाएगा, कितने दिन जमीन खत्म खत्म होती जा रही है। तो वो जो रीढ़ की हड्डी किसान है, जो देश के विकास में सहायक है, वही जो है तो अवनति की ओर जा रहा है। तो देश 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 का विकास कभी नहीं होगा।
जी जी।
सीधी सी बात।
तो आप लोगों ने किसानों के मुद्दों को लेकर के खुल करके हमसे बात की और कहीं ना कहीं सरकारें चाहे जिसकी भी रही हों, उन्होंने किसानों के मुद्दों को लेकर के गंभीरता से ना तो सवाल उठाए हैं और ना तो उनका समाधान ढूंढने का प्रयास किया है। हम एक वेब चैनल के माध्यम से Khabardar News की तरफ से आप लोग को आश्वस्त करते हैं कि हम अपनी तरफ से लगातार किसानों को मुद्दों को लेकर के, उनकी समस्याओं को लेकर के सवाल उठाते रहेंगे और कोशिश करेंगे कि जहां तक संभव हो तो उनके समाधान भी खोजने के लिए सरकारों को पूरे तरीके से गंभीर बनाने की कोशिश करें। तो आप लोग का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने किसानों के मुद्दों पर अपना अमूल्य समय दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग का।
आपका भी जो है तो धन्यवाद। आप लोग जो है तो हम लोगों का जो है तो मदद में आगे से आ रहे हैं, यही हम लोगों की आशा है कि जय बलराम।
जी। तो ये थे REWA से सिरमौर के बेलवा ग्राम से कुछ ऐसे किसान जो लगातार अनवरत किसानों की समस्याओं से जूझ रहे हैं। और जब किसानों की बात करते हैं तो हमें सत्तर का सत्तर के दशक का वो दौर याद आता है जब अमेरिका ने हमें लाल गेहूं निर्यात किया था। वो लाल गेहूं जो अमेरिका के घोड़े भी नहीं खाया करते थे। किसानों ने उस चुनौती को स्वीकार किया और एक समय ऐसा आया कि सन 80 का दशक आते आते किसान पूरी तरह से देश को आत्मनिर्भर कर चुके थे, लेकिन आज 2020 चल रहा है, 21वीं सदी का आरंभ हो चुका है, लेकिन अब वही किसान जिसने कभी भारत को आत्मनिर्भर बनाया, वो खुद आत्मनिर्भर बनने के लिए जद्दोजहद कर रहा है। हम सरकार से मांग करते हैं कि इन किसानों की सारी की सारी समस्याओं का समाधान करने का प्रयास किया जाए, नहीं तो आने वाले दौर में खेती का उत्पादन तो हो सकता है कि हो जाए, लेकिन किसानों की उपज कर पाना संभव नहीं होगा। हमारा युवा जिस तरीके से किसान ही करने के लिए दूर हो रहा है, वो एक देश की बहुत बड़ी समस्या कही जा सकती है। देखते रहिए THE Khabardar News. नमस्कार।
खबरदार हिंदी NEWS चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए THE Khabardar Hindi NEWS channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।